Hello everyone, welcome back to the channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे और अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। हम सभी बिल्कुल मज़े में हैं। वीकेंड का व्लॉग है ये और काम करते करते रात हो गई थी, कर्टन लगा रही हूँ मैं यहाँ पे। और इस वीकेंड है ना, मैंने एक सीरीज़ देखी, दहाड़ है उसका नाम, सोनाक्षी सिन्हा है उसके अंदर और बहुत ही सही है। आप अगर देखना चाह रहे हो तो देख लीजिएगा, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। विजय वर्मा का एक्टिंग भी अच्छा था, तो आई तो लव्ड it. तो वीकेंड तो बड़ा ही मज़ेदार गुजरा, अच्छा सीरीज़ देखा, बहुत सारा प्रोडक्टिव भी रहे हम लोग, बहुत सारा काम किया एंड बहुत मज़ेदार रेसिपीज़ भी बनाई जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और मैंने बनाए थे बहुत ही अच्छे, बहुत ही ज़्यादा good looking first of all and very tasty mini pizzas. Recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप इसको पार्टी में, किड्स की पार्टी में कभी भी बना सकते हो, आपको ये बहुत अच्छे लगेंगे। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ ये ऑल पर्पज़ फ्लावर, ये मैदा है, तीन कप मैंने मेजरिंग कप से आ, मैदा ले लिया है और इसके सामने थ्री टेबल स्पून ही शुगर जाएगा। मैं Breakfast शुगर ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो जो रेगुलर चीनी रहती है उसको पीस करके उसका पाउडर ले लीजिएगा, तीन चम्मच ग्रैनुलेटेड शुगर ना लें। एक टीस्पून जैसा नमक, स्वाद के हिसाब से नमक जाएगा इसके अंदर। और इसके बाद आ, मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक्टिव ड्राई यीस्ट, तो two teaspoon active dry yeast मैंने ऐड किया है। और अभी मैं इसको मिक्स करूँगी, पहले ऐसे ही ड्राई मिक्स कर लेंगे और इसके बाद जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा ना, तो इसके बाद मैं फिर इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ लिक्विड्स। और मैं इसको मेरे स्टैंड मिक्सर में मिक्स कर रही हूँ और ये डो नीडिंग वाला अटैचमेंट लगा रही हूँ। जो बोल है वो मैंने लॉक कर लिया है। अभी इसको ऐसे ही ड्राई एक बार मिक्स करके फिर इसके अंदर जाएगा लिक्विड। और लिक्विड है ना, कभी भी ठंडा या बहुत गर्म नहीं ऐड करना होता है। मेक श्योर आप जो भी दूध या पानी जो भी ऐड कर रहे हो वो रूम टेम्परेचर होना चाहिए। और इसके अंदर फ़ैट जाएगा एक टेबल स्पून, तो आप ऑलिव ऑयल, रिफाइंड ऑयल या रूम टेम्परेचर वाला बटर ले सकते हो। एक टीस्पून कुछ भी डालने से चलेगा। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल वन टेबल स्पून और इसके बाद वन कप इसमें मिल्क जाएगा प्लस वन टी मतलब टेबल स्पून और। तो मैंने वन टेबल स्पून फिर और पानी ही ऐड कर दिया, मेरा कप भी वॉश हो गया, उसके अंदर जो दूध रह गया था वो भी सारा निकल आया। और इसके बाद इसका डो बना लें, मेजरमेंट एकदम ही परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया आपका सॉफ्ट डो बनकर तैयार होगा।
I know आपने अभी तक नोटिस कर लिया मेरा न्यू स्टैंड मिक्सर ये है from Agaro Agaro elegant stand mixer और मैं सबसे पहले आपको दिखा देती हूँ कि पैकेज के अंदर क्या क्या आता है। तो इसमें है ये एक मेन बॉडी जो ग्रे कलर में है, बहुत सुंदर है। और इसका ये जो आप हेड देख रहे हो ना, ये एक टिल्ट हेड है और ये ऐसे डिज़ाइन किया है जिसमें ईजिली अटैचमेंट्स को लगाया और निकाला जा सकता है। और इसमें टेन स्पीड सेटिंग्स है, जिसमें आप बड़ी ही आसानी से multiple functions like mixing, kneading dough, whipping cream, making batter, whisking, beating वगैरह कर सकते हो for rotis, cakes, muffins, breads, cookies, pizzas and much more. और इसमें है ना ये तीन अटैचमेंट आते हैं। सबसे पहले तो ये है विस्कर, या इसको आप बलून विस्क भी कह सकते हो। ये बहुत सारी चीज़ों को विस्क करने के काम आता है और इतना बड़ा है तो बहुत ही अच्छी तरह से इवनली विस्क होता है। Then this dough hook जो मेरे घर में डेली यूज़ होता है आटा वगैरह गूंदने के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। एंड then this beater जो कि नाम से ही पता चल रहा है, आप एग्स वगैरह बीट करने के लिए, बैटर बीट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें साथ में ही आता है ये एग सेपरेटर भी, जिसमें आप योक को सेपरेट कर सकते हो। एंड my favourite ये है splash guard that helps in maintaining a clean kitchen. आटा उड़ उड़ के हर जगह किचन में गंदगी नहीं कर देता है। और इसमें साथ में आता है ये एक मिक्सिंग बोल भी, जिसका कैपेसिटी है 5.5 लीटर और ये स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है और इसमें आप अच्छी खासी क्वांटिटी में प्रेप्स कर सकते हैं। ये जो मिक्सिंग बोल है अंदर से ब्रश्ड मेटल है एंड बाहर से एकदम ही मिरर फिनिश है। साथ में आता है एक यूज़र मैनुअल भी। ये जो स्प्लैश गार्ड है ना, इसमें से नीडिंग के दौरान आपको लिक्विड मिलाना है तो इसके लिए भी कैविटी दिया गया है। ये जो स्टैंड मिक्सर है ये 1400 वाट पावर पर रन करता है and it comes with a 100% copper motor जो बेस्ट मिक्सिंग आउटकम देती है। और साथ ही it has unique planetary mixing action जो even and hand free mixing देता है। इसके बॉटम पर एंटी स्लिप रबर कैप्स हैं for safety so that the mixer doesn't move. इसका खूबसूरत ग्रे कलर मेरी किचन में परफेक्टली मैच हो रहा है। अगर आप भी कुछ ऐसा ढूंढ रहे हो जो नीडिंग, मिक्सिंग, बीटिंग, विस्किंग सब कुछ कर सके तो Agaro elegant stand mixer would be ideal choice for you. Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक रख दिया है, आप इंटरेस्टेड हैं तो चेक ज़रूर से कीजिएगा। आप देखें कितने अच्छा मेरा डो बन कर के तैयार हो गया है। मैं सारा जो डो है इसको निकाल लूँगी और ये बिल्कुल रेडी है। इसको अभी जाने देंगे हम लोग फर्स्ट प्रूविंग के लिए। थोड़ा सा मैं इसे ग्रीस कर रही हूँ सो that proving के वक्त ये पूरा ही चिपक ना जाए बोल के अंदर। इस बोल में ही मैं इसे प्रूव होने के लिए रख दूँगी। हल्का मैंने इसको ग्रीस कर दिया और आप कपड़े से, बर्तन से या क्लिंग फिल्म से इसको रैप कर लें। किसी भी वार्म जगह पे रख दीजिए around forty five minutes to one hour, या जब तक ये आपको वॉल्यूम में डबल नज़र आए। तो जब तक ये फर्स्ट प्रूव हो रहा है डो, मैं बना रही हूँ हमारे लिए चाय।
और मैं है ना जो Pizza बनाने लगी हूँ वो प्रॉपरली Pizza नहीं है। एक मैं पीडे Pizza स्टाइल बनाऊँगी और एक मैं बनाऊँगी मिनी पिज़्ज़ाज़ जो दोनों ही पार्टीज़ वगैरह के लिए, गैदरिंग्स के लिए, गेस्ट के लिए, बच्चों के लिए, स्पेशल डिनर के लिए, इवनिंग स्नैक वगैरह के लिए एकदम ही आइडियल हैं। आप बना के देखिएगा, देखने में इतने सुंदर हैं और बनते भी बहुत अच्छे हैं, आपको अच्छे लगेंगे। तो मैं है ना दो शेप भी रखने वाली हूँ और दो फिलिंग्स भी करने वाली हूँ। डो तो सेम ही जाएगा, तो डो मैंने इकट्ठे ही बना लिया था। अब एक मैं बनाने वाली हूँ पनीर की फिलिंग, तो इसके लिए मैंने पनीर चॉप कर लिया है। थोड़ा सा छोटा छोटा पनीर मैंने चॉप कर लिया। चॉप ही कीजिएगा, इसको क्रम्बल मत कीजिएगा। और इसमें जैसा आप चाहें वैसे आप मसाले कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा जो मैगी का मसाला का सैशे रहता है वो एक यहाँ एम्प्टी किया है, एक चम्मच शेज़वान चटनी जो रहती है वो ऐड किया है। आपको जो टेस्ट पसंद आता है वो आप मसाले यहाँ मिला करके एक मिक्स जैसा प्रेप कर लीजिए। ये मेरी पनीर की फिलिंग जैसी जो है वो रेडी हो गई है। इसको रखेंगे साइड में। मैं जो मेरा अवन वगैरह है वो सब सेट करूँगी, क्योंकि अभी जो आटा है वो प्रूव हो चुका है और बस मैं इसको फाइनली प्रोसेस करूँगी। I need a tray. और ये जो मेरा आप सेट देख रहे हो ना, ये बेकर सीक्रेट का सेट है, जो मुझे बैंक से रिवॉर्ड पॉइंट्स नहीं मिलते हैं ट्रांजैक्शन करने पे, उसके एक्सचेंज में मैंने शायद सिटी बैंक के एक्सचेंज पॉइंट से ये लिया था। और इसमें छः पीसेस आते हैं एंड it is amazing. कितने सालों से मैं इसे इस्तेमाल कर रही हूँ और ये अभी तक बहुत अच्छा है। आटा बहुत बढ़िया से प्रूव हो चुका है, डबल हो चुका है। इसको आगे प्रोसेस करते हैं। और जैसा मैं आपको बता रही थी, ये आटा मुझे दो रेसिपीज़ के लिए चाहिए, तो मैं इसको, मैंने इसे हल्का सा नॉक कर लिया है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे रोल कर लें। इसके अंदर जितनी भी एयर इनकॉर्पोरेट हुई है वो निकालनी नहीं है, इसलिए अभी इसे बिल्कुल हल्के हाथों से डील करें। आधा मैंने रख दिया है डो, उसे ढक कर के ही रखिएगा वरना सूख जाएगा। और आधे में से मैंने चार पोर्शंस बना लिए हैं। इससे पहले कि मैं इसको शेप करूं, मैं जो मेरा अवन है इसको रख रही हूँ प्री हीटिंग पे। तो प्री हीटिंग के लिए मैंने 180 डिग्री सेल्सियस पे इसको 10 मिनट के लिए रख दिया है। ऊपर और नीचे दोनों ही रॉड भी ऑन कर दिए हैं, फ़ैन भी ऑन कर दिया है। अब ये जो चार पीसेस हम लोगों ने काटे हैं, इसको आप देखें स्क्रीन पे मैं कैसे कर रही हूँ।
बैक साइड टक करके इसको छोटे छोटे बॉल्स बनाने हैं। अब आप चाहें तो इन बॉल्स को भी अनदर टेन मिनट्स के लिए रेस्ट करने रखें और भी बढ़िया आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। बट अगर आप इसको रेस्ट नहीं भी कराते हैं तो भी काम तो चल जाएगा, क्योंकि प्रोसेस करते करते भी हमको दस पंद्रह मिनट हो ही जाएँगे तो ये थोड़ा प्रूव हो जाएगा। बट अगेन आपके पास टाइम है तो बॉल बनाने के बाद इसको दस मिनट की सेकेंड प्रूविंग दे दीजिएगा फॉर बेटर रिजल्ट्स। मैंने यहाँ बॉल बना लिए हैं, अब इसको शेप कर लेते हैं। तो आप स्क्रीन पर देखें मैं इसे कैसे शेप कर रही हूँ। इसको हैंड स्ट्रेच नहीं करना है। ये बॉल बना लें, इसको आप हल्का सा फ्लैट करके इस तरह कोई भी कटोरी या ग्लास के हेल्प से इसके सेंटर में कैविटी कर लें। तो ये आपके मिनी पिज़्ज़ाज तैयार हो गए हैं, जो साइड से थिक और अंदर कटोरी जैसे हो जाएँगे, बट फ्लैट कटोरी होगी। एंड ये देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं और ये जो कैविटी है ये आपकी फिलिंग को बहुत अच्छे से होल्ड भी कर पाएगी। बेकिंग ट्रे के ऊपर मैं पार्चमेंट पेपर लगा रही हूँ सो that pizza stick ना हो। वैसे आप सिंपली कॉर्न मील भी स्प्रिंकल कर दें, यहाँ पे थोड़ा मैदा स्प्रिंकल कर सकते हैं, थोड़ा फाइन वाली सूजी स्प्रिंकल करके भी Pizza उसके ऊपर प्लेस करके पका सकते हैं। हर कैविटी के अंदर सबसे पहले मैं लेयर कर रही हूँ Pizza पास्ता सॉस और ये तंदूरी फ्लेवर वाला सॉस लिया है मैंने। इसके जगह पर आप चाहें तो नॉर्मल Pizza पास्ता सॉस ले सकते हो, चाहे तो वाइट सॉस नहीं बनाते हैं पास्ता का वो ले सकते हो, रेड सॉस ले सकते हो, चाहे तो सिर्फ केचप भी आप ले सकते हो, चॉइस is yours. और इसके बाद फिर जो भी आपने स्टफिंग बनाई है वो यहाँ प्लेस कर दें। मैंने पनीर लिया है तो मैं पनीर रख रही हूँ, आप चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स भी ले सकते हो। वेजिटेबल्स को भी हल्का सौते करके इस तरह से कोट कर लीजिएगा मसालों में। चाहे तो फिर आप नॉनवेज में भी कुछ भी आइटम यहाँ ले सकते हो। फिलिंग तो जो आपकी चॉइस हो वो आप ले सकते हैं, जो आपको लगे कि आपको बहुत ज़्यादा स्वाद लगेगा या आपके घर में अवेलेबल हो। Can go creative with this. और सबसे ऊपर इसके ऊपर लगाने वाले हैं हम लोग चीज़। तो ये Pizza चीज़ है, अमूल ब्रांड का है, मोज़रेला है। तो मोज़रेला ही लगाइएगा, Pizza में सबसे अच्छा टेस्ट देता है। आप फोर चीज़ का मिक्स ले सकते हो, मोज़रेला प्लस चेडर ले सकते हो। लिया तो प्रोसेस चीज़ भी जा सकता है, बट उसे उतना ज़्यादा वो Pizza वाला मज़ा नहीं आता। मैंने यहाँ पे ऊपर थोड़ा सा धनिया और लगा दिया है क्योंकि देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था ये। I thought थोड़ा सा और कलर ऐड करते हैं तो और भी ज़्यादा प्लीजिंग हो जाएगा ये, अपीलिंग टू आइज़ है ना। तो यहाँ पे मेरे प्री हीटेड अवन के अंदर 180 डिग्री सेल्सियस पे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए मैं इसे बेक करने वाली हूँ। थोड़ी नज़र रखिएगा, जैसे ही चीज़ मेल्ट हो जाए, थोड़ा ब्रेड आपको ब्राउन दिखने लगे, तब तक के लिए आप इसे बेक करिएगा। हर अवन डिफरेंट रहता है तो 15 से 20 मिनट आपको लग सकते हैं, थोड़ी नज़र रखिएगा।
और सेकंड फिलिंग की तैयारी कर रही हूँ मैं, ये भी माइंड ब्लोइंग फिलिंग है, आपको बहुत अच्छी लगेगी। यह है स्वीट कॉर्न जो पहले से ही बॉइल्ड है और इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मैं ग्रीन चिलीज़ जो बहुत ज़्यादा मैंने तीखी वाली नहीं ली है। Corn and chillies is a classic combination. Add करेंगे इसके अंदर चीज़, अमूल का वही Pizza वाला चीज़ मैंने ले लिया है। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर रेड चिली फ्लेक्स और फ्लेक्स की क्वांटिटी आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। एंड don't worry, ये बहुत स्पाइसी नहीं होगा। जो हरी मिर्ची वो बहुत तीखी वाली नहीं लेनी है हमने। साथ में इसके अंदर ऐड करेंगे Pizza वाली सीजनिंग। ये Pizza सीजनिंग ये इसमें मिक्स्ड हर्ब्स हैं, ये मैं ऐड कर रही हूँ। साथ में इसके अंदर ऐड करेंगे तीन चम्मच दूध। तो इससे जो हमारा चीज़ है वो एकदम ही ऐसे क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाता है ना, आपने कभी नोटिस किया हो बेक करने से, तो वो वैसा नहीं रहेगा, एकदम सॉफ्ट बढ़िया बनेगा। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, चाहे तो थोड़ा टेस्ट कर लें आपको नमक मिर्ची कैसी लग रही है उस हिसाब से। और अभी जो रिमेनिंग डो था इसके भी मैं चार हिस्से कर लूँगी और इसको अभी शेप देंगे फोर बराबर हिस्सों में। पहले मैंने इसको निकाल लिया है। इस क्वांटिटी में प्रॉपर शेप एंड साइज़ के एट ही बनेंगे, तो आप देख लीजिएगा। आपको ज़्यादा बनाना है तो सेम प्रोपोर्शन में फिर आप इंक्रीज़ कर सकते हो डो के लिए क्वांटिटीज़। मैंने बॉल बना लिए हैं। अगेन आप चाहें तो बॉल को 10 मिनट के लिए सेकंड प्रूविंग पे रख सकते हो। और आप अभी जैसे स्क्रीन पे देख रहे हो ना, इस तरह से इसको स्ट्रेच करके शेप करना है। हम लोग पीडे पिज़्ज़ाज़ बनाने वाले हैं, इसको बोट Pizza भी कहते हैं। और थोड़ी देर पहले मैं आपको वही बता रही थी, ये देखने में इतने ज़्यादा गुड लुकिंग है ना कि आप इनको बच्चों की जो आप छोटी मोटी कोई पार्टी कर रहे हो या आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो आप ये उन्हें सर्व कर सकते हैं। ये देखने में इतने खूबसूरत हैं, टेस्ट में भी बराबर बढ़िया हैं, ये सभी को इम्प्रेस कर देंगे। पहले मैंने जो चॉपिंग बोर्ड है इसके ऊपर ही इनको एक you know एक बेसिक सा शेप दे दिया है। बाकी मैं अभी जो मेरा ट्रे है मैंने इसको भी लाइन कर लिया है। अभी मैं थोड़ा इसको इधर ही शेप दूंगी और इधर ही इसको असेंबल करूंगी। तो आप जैसा देख रहे हो उसी तरह से हाथों से इसे थोड़ा थोड़ा स्ट्रेच करें। सेंटर में आपने जो भी फिलिंग बनाई है, ये बेसिकली नॉनवेज के साथ बनाया जाता है, तो जो मिन्स मीट रहता है आप वो लेंगे तो बेटर रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। बट वेज में भी ये अच्छा लगता है। जो पनीर वाली फिलिंग थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बनाई थी वो भी आप ऐड कर सकते हो, ये कॉर्न वाला भी डाल सकते हो। पनीर वाला थोड़ा सा ज़्यादा मतलब चटपटा टैंगी ऐसा बनता है। मेरे हस्बैंड को वो ज़्यादा पसंद आया था, बट ये वाला थोड़ा सा माइल्ड, थोड़ा मेलो, थोड़ा स्वीटर ऐसा बनता है। सानवी खुशी को ये वाला ज़्यादा पसंद आया था। तो अगेन जो चॉइस ऑफ स्टफिंग है वो आपकी है, आपके टेस्ट के हिसाब से, आपके पास इंग्रेडिएंट्स की अवेलेबिलिटी के हिसाब से, आपकी क्रिएटिविटी के हिसाब से आप कुछ भी इसके अंदर फिल कर सकते हैं। और इस तरह से बोर्ड जैसा इसे बना दीजिए और उसके बाद मिल्क वॉश आप इसे दे सकते हो फॉर बेटर ब्राउनिंग। मैंने पहले वाले में नहीं दिया था, मुझे बाद में याद आया कि देना चाहिए, खूबसूरत कलर आएगा। तो आ, मिल्क वॉश की जगह आप एग वॉश भी दे सकते हो, इससे ज़रा देखने में और खूबसूरत हो जाते हैं, बेटर ब्राउनिंग आती है। और बिल्कुल सही टाइम पे अराउंड ट्वेंटी मिनट्स में मेरे जो मिनी पिज़्ज़ाज़ हैं ये डन हो गए थे। अवन मेरा अपने आप बंद हो गया था। अवन बंद होने के तुरंत बाद निकाल लिया कीजिए, क्योंकि अवन काफ़ी हॉट रहता है तो ज़्यादा ब्राउनिंग हो सकती है if you are not looking for that. तो मैंने इसको निकाल दिया है, ये तो हो गया रेडी। जो मेरे पीडेज़ हैं इसको अभी मैं बेक करूँगी बिल्कुल सेम, क्योंकि जो अमाउंट ऑफ डो है ना वो तो एकदम सेम ही है ना, इसलिए सेम टेम्परेचर पे, सेम सेटिंग्स पे, सेम टाइम के लिए इसको हम बेक करेंगे। 180 डिग्री सेल्सियस, दोनों ऊपर और नीचे के रॉड भी ऑन, फ़ैन भी on, around 20 minutes, 15 to 20 minutes. आपका अवन कितना बड़ा है उस हिसाब से थोड़ा चेक करते रहें। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगी, अवन अगर आपका छोटा है, कम कैपेसिटी का है तो इसे थोड़ा कम टाइम लग सकता है। अवन अगर आपका बड़ा है, ज़्यादा कैपेसिटी का है तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग सकता है। और ये देखें कितने बढ़िया लग रहे हैं ये देखने में, एंड ये भी अमेजिंग लग रहे हैं, खाने में बहुत ही अच्छे थे। आप ये रेसिपीज़ ट्राई करना, आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, you will not be disappointed. चलिए एक और बहुत बढ़िया सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अभी मैंगोज़ का सीज़न है, मैंगो मफ़िन बनाने लगी हूँ मैं और एकदम ही परफेक्ट बनेंगे, बिल्कुल सही टिप्स ट्रिक्स परफेक्ट मेजरमेंट्स आपको मैं देने वाली हूँ। फॉलो कीजिएगा, आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। तो मैं है ना जो रेगुलर ग्रैनुलेटेड चीनी रहती है इसी का मैंने पाउडर कर लिया है। अभी मेरे पास मैंगोज़ रखे थे, आ, मेरे पास मैंने यहाँ पे दो मैंगोज़ प्रोसेस करे हैं, दो मैंगो की मैंने प्योरी कर ली थी, पर इतना सारा मुझे लगा नहीं था। एक ओके साइज़ का मैंगो हो, बहुत छोटा नहीं होना, तो आप एक ही को प्योरे कीजिएगा। एंड ध्यान दीजिएगा जब भी हम बेकिंग करते हैं कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं होनी चाहिए। तो एक्चुअली हमको हाफ अ कप ही मैंगो प्योरे चाहिए, तो ये एक मैंगो में निकल आएगी, but I was a little doubtful कि अगर थोड़ी कम रह गई तो, तो मैंने दो पीस लिए थे जिसमें से बच गया था मैंगो। इसके अंदर ऐड किया मैंने वन फोर्थ कप पिसी हुई चीनी, one fourth cup refined oil. इसकी जगह आप मेल्टेड बटर भी इस्तेमाल कर सकते हो। कम मीठा खाते हैं तो वन फोर्थ डालिएगा चीनी। ओके ओके मीठा आप चाहते हैं तो वन थर्ड कप चीनी ऐड कीजिएगा, और ज़्यादा मीठा पसंद है तो हाफ अ कप भी आप ऐड कर सकते हो। वन टीस्पून मैंने इसके अंदर ऐड किया है वनीला एसेंस।
और ये सारी चीज़ें मिला के अभी बीट करेंगे। मैंने जो मेरा अगारो का स्टैंड मिक्सर है, इसके अंदर ये बलून विस्क वाला अटैचमेंट फिक्स कर दिया है और जो मेरा स्टेनलेस स्टील मिक्सिंग बोल है, ये भी मैंने लॉक कर लिया है। अभी इसको ऑन करेंगे और इसको मैं बीट करूँगी अनटिल जो ये ऑयल वगैरह है, मैंगो है, ये सारा मिक्स होकर एक जैसा दिखने लगे। और देखिए कितना स्टडी है ये, बिल्कुल भी हिलता नहीं है मिक्स करते हुए। अच्छी तरह यहाँ पे सारी ही चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। हाँ, मैंगो आपका कितना मीठा है इस पर भी डिपेंड करता है कि आप शुगर कितनी लेंगे, तो आप चाहें तो थोड़ा मैंगो को टेस्ट कर लीजिएगा, फिर शुगर ऐड करें। इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मैं हाफ़ टी स्पून विनेगर और इसके बाद ऐड करेंगे इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो पहले छलनी लगा दी है मैंने, हमेशा छान कर ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करें। वन कप मैदा, one teaspoon baking powder, half a teaspoon baking soda और थोड़ा सा स्वाद के हिसाब से नमक। शुरू में ऑयल की जगह बटर लिया है तो नमक ना ऐड करें और इसके बाद फिर अच्छी तरह से सारी चीज़ों को छान करके ऐड कीजिएगा वेट इंग्रेडिएंट्स के अंदर। Now fold it, cut and fold method से इसको मिक्स कर लीजिए। इसमें थोड़े दूध की ज़रूरत पड़ेगी, एकदम थोड़े ही दूध की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए पहले देख लीजिए बैटर कैसा है। थोड़ा थिक आ रहा है बैटर, इसके भी मफ़िन बन सकते हैं बट बढ़िया रिजल्ट नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा आई बॉल करके मिल्क ऐड कर दिया है। स्लाइटली स्मूथली फ्लोई सा सैटिन कंसिस्टेंसी वाला आपका बैटर होना चाहिए, तो इससे बढ़िया एरी मफ़िन्स बनते हैं। मिक्स हो गया है रेडी। और यहाँ पर ये जो मफ़िन ट्रे है इसको ग्रीस करके और कप केक लाइनर से असेंबल करके खुशी ने मुझे दिया है। इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मैं बैटर और इसमें नाइन मफ़िन्स बने थे, बारह लाइनर्स लगाए थे बट बने नाइन थे। तो मैं नाइन कैविटीज़ को फिल कर रही हूँ इक्वल अमाउंट ऑफ बैटर से। इसके बाद इसको टैप कर लीजिए सो that अंदर कोई एयर पॉकेट ना बने और इसके बाद इसको प्री हीटेड अवन में बेक करेंगे। ये 180 डिग्री सेल्सियस पे दोनों ही rod on, fan on around 15 minutes के लिए बेक करना है। मैं पहले भी जैसे कह रही थी हर अवन डिफरेंट रहता है तो थोड़ी नज़र रखिएगा, अराउंड 20 मिनट्स भी आपको लग सकते हैं। ऊपर ऐसे इवन ब्राउनिंग आ जाए तब आप अवन को बंद कर सकते हो। और केक मफ़िन वगैरह जब आप बनाते हो ना तो बार बार अवन का ढक्कन ना खोलें, दे मे फॉल फ्लैट। और इसके बाद बाहर निकाल के टूथपिक टेस्ट कीजिए। अगर टूथपिक के ऊपर बैटर चिपका हुआ आ रहा है तो दो चार मिनट आप इसे और बेक कर सकते हो। वैसे इसके अंदर काफ़ी हीट रहती है, हल्का फुल्का तो अपने आप पक जाता है। अवन से बाहर निकालने के बाद भी मेरा टूथपिक एकदम क्लीन आ रहा था। इसको ये वाले जो मफ़िन्स होते हैं ना, आप इन्हें गर्म भी ठंडा भी दोनों ही तरह से इंजॉय कर सकते हो। और नेक्स्ट डे हमेशा बेकरी गुड्स ज़्यादा बेहतर लगते हैं। बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मुझे बताइएगा कैसा लगा आपको रेसिपी। इसी के साथ आगे हम इस वीडियो के एंड पर, उम्मीद कर रही हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। जल्दी मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.